Hello friends, welcome to SEEKHSHA। तो top 5 MCQs on social security lecture 5, ठीक है। चार वीडियोस अभी तक देख चुके हैं, पांच एमसीक्यू हर वीडियो में कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद 25 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे हमारे। मेनली इस वीडियो में जो हम टॉपिक के ऊपर कंसंट्रेट करेंगे, एक तो POCSO act के ऊपर हम कंसंट्रेट करेंगे, उससे रिलेटेड दो तीन MCQs देखेंगे और दो तीन MCQs जनरल से देखेंगे, चाइल्ड डेवलपमेंट और वुमेन एम्पावरमेंट से related. Alright, so let us start with the first question. So the first question is provision of the protection of children from sexual offences act. देखो फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए, ठीक है, सिर्फ पॉस्को नहीं, फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए। कई बार एग्जामिनर का कुछ नहीं पता, क्योंकि जनरली ये चीज़ें बच्चे छोड़ देते हैं, इग्नोरेंट हम हो जाते हैं इन चीज़ों में। तो फुल फॉर्म पता होनी चाहिए पॉक्सो की क्या है, protection of children from sexual offences act, ठीक है। तो इसमें पूछा गया है कि चाइल्ड को किस तरह से डिफाइन किया जाता है, as someone who is below the age of 12, 14, 16 और 18। तो आपको डायरेक्टली एज इसमें बतानी है, एक्ट में स्पेसिफाइड है। 12 साल से छोटे बच्चों को चाइल्ड बोला गया है, 14 साल, 16 साल, 18 साल, ठीक है। अटेम्प्ट खुद से करने की पहले कोशिश करनी है। आंसर इस केस में क्या हो जाएगा आपका, आंसर इस केस में हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी, 18 ईयर्स। तो 18 साल से छोटे बच्चों को चाइल्ड की डेफिनेशन में जो है पॉक्सो में रखा गया है। ऑलराइट, चलिए अब अगर हम डिफरेंट एक्ट्स को देखते हैं तो डिफरेंट एक्ट्स में चाइल्ड की एज को डिफरेंटली डिफाइन किया गया है। तो लेस देन 18, 18 से कोई भी छोटा है तो पॉक्सो में वो चाइल्ड है। अगर आप देखते हो child labour prohibition and regulation act को, तो इसमें जो चाइल्ड की डेफिनेशन है वो लेस देन 14 रखी गई है। तो ये चीज़ याद रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये आपका इंडस्ट्रियल लेबर का पार्ट भी बन सकता है, industrial relations and labour law का पार्ट भी बन सकता है, ठीक है, industrial relations and labour law का पार्ट भी बन सकता है, इसीलिए इसको ध्यान में रखना है। जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट है जो 2015 में लेकर आया गया था, उसमें भी चिल्ड्रन की डेफिनेशन लेस देन 16 रखी गई है। पॉक्सो में 18, chlid labour में 14 और आपका जो जुवेनाइल जस्टिस है उसमें 16। फिर अगर आप फैक्ट्रीज एक्ट देखते हो 1948 वाला, तो इसमें 15 है। तो हर में अलग है, ठीक है, हर में अलग है। chlid labour में 14, फैक्ट्रीज एक्ट में 15, जुवेनाइल जस्टिस में 16 और pocsoact में 18। तो ये आपको याद होनी चाहिए, एग्जामिनर कंफ्यूज कर सकता है और यही मोटिव था यहाँ पर ये क्वेश्चन आपका डालने का, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, हर का अलग से क्वेश्चन बन सकता है। chlid labour में पूछ लेंगे कि क्या एज है, जुवेनाइल जस्टिस में पूछ लेंगे कि चाइल्ड कैसे डिफाइंड है, फैक्ट्रीज एक्ट में पूछ लेंगे। तो चार क्वेश्चन यहाँ पर आपके निकल कर आते हैं सीधे सीधे, या स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी जो है वो बन सकता है। ओके, चलिए second question, the POCSO act, ये पॉक्सो होगा, POCSO act stipulates that a case of child sexual abuse must be disposed of within dash from the date the offense is reported. जब भी ऑफेंस रिपोर्ट हो रहा है चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज का, तो एक्ट में लिखा गया है कि कितने टाइम में उसको आपको मैक्सिमम डिस्पोज ऑफ करना है, उसको मैक्सिमम आपको जो है सॉल्व करके साइड में करना है। तो कितना टाइम, 3 मंथ्स, 6 मंथ्स, 9 मंथ्स या 12 मंथ्स, कितना टाइम लिखा गया है एक्ट में, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस जनरली अगर आपको पॉइंट्स पता है तभी आप आंसर कर सकते हो। तुक्के लगाने के स्कोप बहुत ज़्यादा कम होते हैं इसके अंदर, और इनके अंदर तुक्का लगाने का फायदा भी नहीं होता। नेगेटिव मार्किंग सबसे ज़्यादा लेके डूबती है यूपीएससी के एग्जाम्स में, ठीक है। चलो आंसर इस केस में क्या होगा आपका, option D, with in 12 months जो है आपको खत्म करना है, विद इन 12 मंथ्स जो है आपको केस को डिस्पोज ऑफ करना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे। Next question, which among the following statement is incorrect in relation to the POCSO Act? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है अगर हम POCSOACT के रिलेशन में देखें। पहला कि ये जेंडर न्यूट्रल लॉ है, दूसरा it recognises consensual sexual act between a child and a adult, तीसरा protection of children from sexual offences amendment act provided a provision of death penalty, या फिर नन ऑफ द अबव। इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है, आपको इनकरेक्ट बताना है। मैंने आपको पहले भी बताया कि यूपीएससी के एग्जाम में आपने सबसे पहले क्या करना है, करेक्ट और इनकरेक्ट को सर्कल करके अपना जो है रख लेना है, क्योंकि ये बहुत फंसाते हैं करेक्ट और इनकरेक्ट में, ठीक है। तो इनकरेक्ट आपसे पूछा गया है, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट इसमें कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी ये इनकरेक्ट है, ठीक है, ये इनकरेक्ट है। It recognises consensual, no it does not recognise. अगर सेक्सुअल एक्ट हो रहा है between a child and a adult और वो कंसेंसस से हो रहा है चाइल्ड के, फिर भी वो एक क्राइम है। Even consensual sexual act between a child and a child, that is between two people who are below the age of 18 years, अगर उनके बीच में भी कंसेंसुअल सेक्स, सेक्सुअल एक्ट हो रहा है, then that is also not recognized by po-, uh, your POCSO. Okay, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। तो आंसर इस केस में आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। अब प्रोविजंस देख लेते हैं POCSOACT से रिलेटेड कुछ, ठीक है, ताकि इजीली जो है आप इसको कर सको अगर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है। स्पेशल कोर्ट्स इस्टेब्लिश करने की बात करता है एक्ट, ताकि स्पीडी ट्रायल हो सके ऐसे ऑफेंसेस का, विद इन 1 ईयर जो है, अ, ऑफेंस के रिपोर्ट होने में केस को सॉल्व जो है करना ही करना है, ठीक है, ये लिखा गया है। रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन प्रोवाइड करनी है चाइल्ड को, जैसे ही कंप्लेंट जो है होती है, ठीक है, जो स्पेशल जुवेनाइल पुलिस यूनिट है या फिर जो लोकल पुलिस है, they are required to report the matter to the child welfare committee. जैसे ही पु-, पुलिस यूनिट के पास या लोकल पुलिस के पास, अ, चाइल्ड अब्यूज का कोई भी केस आता है तो विद इन 24 आवर्स उस लोकल पुलिस को ये केस जो है चाइल्ड वेलफेयर कमेटी को रिपोर्ट करना है, ठीक है, ताकि ये जो वेलफेयर कमेटी है it can work for the long term rehabilitation of the child. Gender neutral law है, जेंडर न्यूट्रल लॉ का क्या मतलब हो गया कि it recognises sexual abuse of both male and female, ठीक है, it recognises sexual abuse of both male and female. ऐसा तो नहीं है कि मेल जो बच्चे हैं जो बॉयज़ हैं उनके साथ सेक्सुअल अब्यूज प्रैक्टिस नहीं होती है। तो ये एक जेंडर न्यूट्रल लॉ है, चाहे अगर आप सेक्सुअल अब्यूज गर्ल्स के अगेंस्ट हो रही है या बॉयज़ के अगेंस्ट हो रही है, जो दोनों 18 साल से नीचे हैं, तो दोनों के लिए ये लॉ जो है मान्य है। और जैसे कि मैंने आपको बताया, कंसेंशुअल सेक्सुअल एक्ट को भी ये रिकॉग्नाइज नहीं करता है, चाहे वो दो बच्चों के बीच में हो रहा है या फिर वो एक बच्चे और एक एडल्ट के बीच में हो रहा है, ठीक है। It prosecutes any person including a child for engaging in a sexual act with a child irrespective of whether the latter consented to it, ठीक है। अगर कोई एडल्ट सेक्सुअल, अ, रिलेशनशिप में आता है, चाहे वो कंसेंसस के साथ था, फिर भी उसको पनिश जो है किया जाएगा इस एक्ट के अंडर। ये सीधा सीधा यहाँ पर लिखा गया है। इस तरह की स्टेटमेंट्स डायरेक्टली वो क्वेश्चन में डाल देते हैं और फिर आपसे पूछ लेते हैं करेक्ट इनकरेक्ट, तो आपको पता होना चाहिए। ओके, चलिए फोर्थ क्वेश्चन, जनरल सा क्वेश्चन है, who among the following releases the gender gap report. पता होनी चाहिए, important reports, international reports, current affairs का पार्ट भी बना करके पूछा जा सकता है। तो जेंडर गैप रिपोर्ट आपका कौन निकालता है? World Economic Forum, World Economic Forum. Answer क्या हो जाएगा इसमें? सी। सिंपल सा सवाल है। Next and last question, the integrated child protection scheme, integrated child protection scheme, इस स्कीम में कहा गया है कि चाइल्ड प्रोटेक्शन सोसाइटीज बनाई जाएंगी। ये चाइल्ड प्रोटेक्शन सोसाइटीज किस लेवल पर बनेंगी? ग्राम पंचायत के लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, स्टेट लेवल पर या नेशनल लेवल पर? सीधा सा सवाल है कि चाइल्ड प्रोटेक्शन सोसाइटीज बनानी है पर किस लेवल पर, ठीक है जी। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी। तो इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम में क्या प्रोवाइडेड है कि आपको चाइल्ड प्रोटेक्शन सोसाइटीज बनानी है at the level of district, ठीक है। तो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है आपकी इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम, और इसका मेनली एम क्या है कि एक प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट बिल्ड अप कर सके जो बच्चे डिफिकल्ट सर्कमस्टांसेस में हैं, जो वल्नरेबल बच्चे हैं, उनकी हेल्प करने के लिए ये एक स्कीम जो है लेकर आई गई है। और इस स्कीम में डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन सोसाइटीज बनाई जाएंगी स्टेट गवर्नमेंट और यूटी एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू। हर डिस्ट्रिक्ट में ये डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन सोसाइटी होगी, ठीक है। और इसका काम क्या होगा? इसका काम मेनली ये होगा कि ये आइडेंटिफाई करें ऐसे परिवार और ऐसे बच्चों को जहां पर रिस्क है बच्चों को, जहां पर बच्चे वल्नरेबल हैं, ताकि उनकी हेल्प की जा सके। ओके, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है social security में, इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। ओके, चलिए, तो इसके साथ हमारे यहाँ पर ये पांच क्वेश्चंस जो हैं कवर हो गए हैं। देखो, मेरे को ऐसा फील हो रहा है कमेंट्स भी देखकर और बच्चों के थॉट्स देखकर, मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज भी आया कि सर थोड़े लंबे वीडियोस बनाओ। ट्रस्ट मी, ये शॉर्ट वीडियोस आपको हेल्प करने वाले हैं। ये पांच पांच क्वेश्चंस के वीडियो आपको हेल्प करने वाले हैं। इधर उधर की फालतू बातें मैं करता नहीं हूँ, करता भी हूँ तो बिल्कुल लास्ट वाली स्लाइड में करता हूँ, ठीक है। तो ये पांच क्वेश्चंस जो आप कर रहे हो ये आपको अल्टीमेटली हेल्प करेंगे। मेरी कोशिश ये है कि टॉपिक स्पेसिफिक एक एक टॉपिक करके आपको एक वीडियो में एक टॉपिक से रिलेटेड ही ज़्यादातर क्वेश्चन कराऊं, ज़्यादा मिक्स क्वेश्चंस ना कराऊं, तो ये आपको अल्टीमेटली हेल्प करेगा। बाकी अपने वीडियो सब, जो है चैनल जो है सब्सक्राइब जरूर करना है, वीडियो को लाइक जरूर करना है। बहुत सारा कंटेंट आपको अभी मिलने वाला है, तो जुड़े रहिए। मिलूंगा मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.